नमस्कार, आप देख रहे हैं GOV News. तो दोस्तों, वक्त हो गया है दोपहर की बड़ी खबर को जानने का। तो उससे पहले अगर आपने अभी तक GOV News को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से जाकर GOV News को सब्सक्राइब करके ऑल नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर दीजिए।
आम आदमी पर महंगाई की मार, फिर बढ़े रसोई गैस के दाम। जी हां, आपको बता दें कि आम आदमी पर एक बार फिर से महंगाई की मार पड़ी है। सरकारी तेल कंपनियों ने घरेलू एलपीजी सिलेंडर के दामों में एक बार फिर से बढ़ोतरी करते हुए आम आदमी को बड़ा झटका दिया है। आपको बता दें कि तीन महीने में रसोई गैस के दाम तीसरी बार बढ़े हैं। सरकार ने चार फरवरी को एलपीजी की कीमतों में पच्चीस रुपये का इजाफा किया था। फिर 15 फरवरी को एक बार फिर सिलेंडर के दामों में बढ़ोतरी का ऐलान करते हुए पचास रुपये बढ़ाए गए थे और अब फरवरी महीने में तीसरी बार रसोई गैस की कीमतों में इजाफा हुआ है और इस बार पच्चीस रुपये तक की बढ़ोतरी की गई है, जिसके चलते तीन महीने में सिलेंडर के दामों में सौ रुपये का इजाफा हुआ है। घरेलू रसोई गैस की कीमतों में बढ़ोतरी किए जाने के बाद अब बिना सब्सिडी वाले चौदह दशमलव दो किलोग्राम के एलपीजी सिलेंडर की कीमत सात सौ उनहत्तर रुपये से बढ़कर सात सौ चौरानवे रुपये हो गई है। आपको बता दें कि रसोई गैस पर बढ़े हुए दाम 25 फरवरी 2021 से लागू हो गए हैं। दरअसल फरवरी में तीन बार गैस के दामों में बढ़ोतरी किए जाने से पहले दिसंबर महीने में भी रसोई गैस को महंगा किया गया था। केंद्रीय मंत्री संजीव बालियान का विपक्ष पर निशाना, कहा भ्रम फैलाया गया कि किसान अपनी जमीन खो देगा, उसे एमएसपी नहीं मिलेगा। जी हां, पश्चिमी उत्तर प्रदेश में खाप द्वारा केंद्र के नए कृषि कानूनों के खिलाफ किसान आंदोलन का समर्थन किए जाने की पृष्ठभूमि में भाजपा नेता और केंद्रीय मंत्री संजीव बालियान ने कहा कि यह भावात्मक मुद्दा है और उन्होंने यह भी माना कि उनकी पार्टी और सरकार संभवतः किसानों को कानूनों का लाभ समझाने में सफल नहीं रही है। जनता को सरकार के पक्ष में मनाने के मकसद से पिछले एक सप्ताह से क्षेत्र का दौरा कर रहे मुजफ्फरनगर के सांसद बालियान ने स्थानीय लोगों और खाप के प्रमुखों से भेंट की है। सर्व खाप के मुख्यालय सोरम गांव में बालियान के दौरे के एक दिन पहले यहां भाजपा और रालोद के कार्यकर्ताओं के बीच झड़प हो गई थी। केंद्रीय मंत्री ने बताया कि किसानों को आज परेशानियां हो रही हैं और इससे कोई इनकार नहीं कर सकता। महाराष्ट्र में दोबारा गहरा सकता है कोविड 19 का संकट, एक दिन बाद फिर से कोरोना के मामले बढ़े, 24 घंटे में आए 8,807 नए केस। जी हां, महाराष्ट्र में कोरोना महामारी का संकट एक बार फिर से गहरा सकता है, क्योंकि 19 फरवरी को करीब चार महीने बाद कोरोना के मामलों में अचानक से बढ़ोतरी के बाद पहली बार 6000 कोविड 19 के मामले पाए गए हैं। तो वहीं मंगलवार को पांचवें दिन जरूर कोरोना के मामलों में कमी देखी गई, लेकिन बुधवार को अचानक फिर से कोरोना के 8,807 नए मामले पाए गए हैं और 80 लोगों की जान चली गई। राहत की बात यह है कि इस महामारी से सत्ताईस सौ बहत्तर लोग ठीक भी हुए। कोरोना कांग्रेस का मोदी सरकार पर निशाना, कहा मोदी जी सात साल पहले हर साल युवाओं को दो करोड़ रोजगार देने वाले थे, लेकिन चौदह करोड़ से अधिक लोग बेरोजगार हो गए हैं। जी हां, पश्चिम बंगाल में इसी साल विधानसभा के चुनाव होने को हैं। इससे पहले ही सूबे का सियासी पारा गरमाया हुआ है। बीजेपी, टीएमसी और कांग्रेस एक दूसरे पर हमलावर नजर आ रहे हैं। इसी बीच कांग्रेस ने रोजगार को लेकर प्रधानमंत्री narendra modi पर निशाना साधा। कांग्रेस ने कहा कि मोदी जी सात साल पहले हर साल युवाओं को दो करोड़ रोजगार देने वाले थे, लेकिन चौदह करोड़ से अधिक लोग बेरोजगार हो गए हैं। कांग्रेस ने अपने आधिकारिक ट्विटर अकाउंट से ट्वीट करते हुए लिखा कि मोदी जी सात साल पहले आप हर साल युवाओं को दो करोड़ रोजगार देने वाले थे, लेकिन अब तक चौदह करोड़ लोगों को रोजगार मिलना चाहिए था, लेकिन हकीकत में चौदह करोड़ से ज़्यादा और नए लोग बेरोजगार हो गए हैं। योगी आदित्यनाथ का कांग्रेस पर निशाना, पंजाब में अपराधियों को संरक्षण देने का लगाया आरोप। जी हां, बाहुबली विधायक मुख्तार अंसारी को पंजाब से उत्तर प्रदेश वापस लाने में हिलाहवाली पर मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने कांग्रेस को आड़े हाथों लेते हुए कहा कि उत्तर प्रदेश की जनता को यह बताएं कि राज्य का गुनाहगार आखिर किस कारण से पंजाब में संरक्षण पा रहा है। मुख्तार अंसारी का नाम लिए बिना बुधवार को विधानसभा में योगी ने राज्यपाल के अभिभाषण पर चर्चा के दौरान कहा कि उत्तर प्रदेश में अपराधियों और माफियाओं के लिए अब कोई जगह नहीं है। जो माफिया पहले की सरकार में बैठकर गौरव की अनुभूति करते थे, वहीं अब उत्तर प्रदेश में अपने अस्तित्व को बचाने के लिए जूझ रहे हैं। उन्होंने आरोप लगाया कि दूसरी तरफ पंजाब की कांग्रेस सरकार उत्तर प्रदेश के माफियाओं पर मेहरबान है, उन्हें बचाने की कोशिश में लगी हुई है। ऐसा करना न्यायपालिका में कार्य में हस्तक्षेप का अनैतिक प्रयास है। इस बीच उत्तर प्रदेश सरकार ने उच्चतम न्यायालय से कहा कि पंजाब सरकार गैंगस्टर से नेता बने मुख्तार अंसारी का बेशर्मी से बचाव कर रही है और विभिन्न मामलों में मुकदमों की सुनवाई का सामना करने के लिए उसे उत्तर प्रदेश नहीं भेज रहे हैं। अंसारी रंगदारी के एक कथित मामले में पंजाब के रूपनगर जिला जेल में बंद है।